हकीकत ये है जो आपको कोई नहीं बताएगा कि भाजपा का एकमात्र उद्देश्य है जे एंड के में सरकार बनाना, जो वर्तमान स्थितियों में संभव नहीं है।
जी।
दुर्भाग्य की बात है कि सरकारी सभी फंक्शंस तय समय पे हो रहे हैं, बिना बिना किसी रुकावट के हो रहे हैं। कश्मीर में ए, एक सीट भी निकालना भाजपा के लिए संभव नहीं है। नहीं है। मोदी जी के कहने पे जिन्होंने यहाँ पे काउंसलर्स बनाए, तो उन काउंसलर्स ने जनता को बाद में धोखा दिया, सब सर्वप्रथम मोदी जी को ही धोखा। मगर जम्मू के विषय में ये तय है कि दूर दूर तक भाजपा के आने का कोई चांस नहीं है।
जम्मू कश्मीर में पिछले कई समय से इलेक्शंस नहीं हुए, जहां पर आम जनता हर एक का सवाल है कि आखिरकार इलेक्शन कब होंगे। वहीं पर अगर भाजपा की बात करें, यानी भाजपा सरकार की बात करें, तो साफ तौर पर उनका कहना है कि इलेक्शन कमीशन को डेट निर्धारित करनी है, भाजपा सरकार पूरी तरीके से तैयार है। इसी विषय में बातचीत करने के लिए हमारे साथ Rajeswar Jamwal हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि एक Social Activist हैं। इन्हीं से बातचीत करेंगे। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
आपका भी धन्यवाद।
सर, किस तरीके से लेते हैं, क्योंकि भाजपा सरकार तो ये कहती हुई नजर आती है, आ, किसी भी इंटरव्यू की बात करें तो कहती हुई नजर आती है कि भाजपा सरकार पूरी तरीके से तैयार है, इलेक्शन कमीशन को बस डेट निर्धारित करनी है। इसको किस तरीके से लेते हैं?
हकीकत ये है कि पिछले एक साल या उससे अधिक समय से ये सुना जा रहा है कि Election होगी, हम तैयार हैं, अंदर अंदर लगे भी हुए हैं, मगर तथ्य ये है कि आने वाले छः महीने तक नियम अनुसार जे एंड के में Election नहीं हो सकती।
जी।
उसका कारण है हाल में जो इस समय इलेक्ट्रोल रिवीजन या एनरोलमेंट चल रही है, जबकि सेंट्रल इलेक्शन कमीशन ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में मार्च में कहा कि इस एक्सरसाइज से जम्मू कश्मीर की Election की तिथि निश्चित करने में कोई फ़र्क नहीं आने वाला, मगर वो यथार्थ से बहुत दूर है। उसका कारण है कि भिन्न-भिन्न
जी।
स्थानों से एसएमएस मैसेज मिले में प्राप्त हो रहे हैं। ऐसा ही एक मैसेज ये बताता है, जिसमें ये लिखा गया है, कोई भी मतदाता पीछे ना छूटे यदि आपकी आयु 18 वर्ष है। आगे लिखा गया है, या 18 वर्ष होने जा रही है एक अक्टूबर तेईस को।
जी।
इस बात से ये, इस बात से ये बात बिल्कुल क्लियर हो जाती है, ना तो यहाँ के नेताओं को, ना ही यहाँ की जनता को इस बात से कुछ लेना देना है कि ये क्या कहा जा रहा है। अगर जो एक व्यक्ति जो आज वोट बना रहा है और वो अक्टूबर तेईस में अठारह वर्ष का होगा, तो क्या संभव है कि अगर यहाँ पे जुलाई में Election होती है तो वो वोट डाल सकता है? तो ये बात दर्शाती है कि कहने को इलेक्शन कमीशन आज़ाद है, कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है, मगर ये सब कुछ
Election कमीशन ने जम्मू कश्मीर का दौरा भी किया, जहां पर उन्होंने जायजा लिया कि क्या जम्मू कश्मीर की आम जनता तैयार है इलेक्शंस के लिए या नहीं।
जम्मू कश्मीर की जनता तो पिछले एक डेढ़ साल से इसलिए तैयार है कि जम्मू की जनता तैयारी के जम्मू संभाग के अलग अलग कारण हैं और श्रीनगर संभाग के अलग कारण हैं।
जी।
तो इसमें क्योंकि पिछले डेढ़ दो साल से जम्मू मतलब जम्मू कश्मीर में कोई ऐसी गतिविधि नहीं है जो नहीं हुई और उसमें किसी प्रकार का किसी ने रोड़ा अटकाया हो। ये दुर्भाग्य की बात है कि सरकारी सभी फंक्शंस तय समय पे हो रहे हैं, बिना बिना किसी रुकावट के हो रहे हैं, और जहां लोगों का इंटरेस्ट है या सरकार कहती है, इलेक्शन कमीशन कहता है फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी, तो लोगों को फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी सेलिब्रेट करने का मौका क्यों नहीं दिया जा रहा है?
जी। जी।
तो ये बात साबित करता है।
क्या लगता है, कारण क्या लगता है कि क्यों नहीं करवाई जा रही?
इस हकीकत ये है जो आपको कोई नहीं बताएगा कि भाजपा का एकमात्र उद्देश्य है जे एंड के में सरकार बनाना, जो वर्तमान स्थितियों में संभव नहीं है।
जी।
जम्मू के नेता तो पिछले एक वर्ष से ये भी कह,
यानी कि आप साफ तौर पर ये कह रहे हैं कि जब चुनाव सामने आएंगे, जब चुनाव होंगे, तो क्या आम जनता जो है, क्या वो भाजपा सरकार को नहीं चुनेगी?
क्योंकि कश्मीर में एक सीट भी निकालना भाजपा के लिए संभव नहीं है। जम्मू की जितनी सीटें थी, जम्मू के जो काउंसलर,
लेकिन मोदी की बात करें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की बात करें तो काफी लोकप्रिय है वो।
इसमें कोई दो राय नहीं है। मोदी जी के कहने पे जिन्होंने यहाँ पे काउंसलर्स बनाए, तो उन काउंसलर्स ने जनता को बाद में धोखा दिया, सब सर्वप्रथम मोदी जी को ही धोखा दिया। उन्होंने मोदी जी के जो, जो प्रिंसिपल्स उनको प्यारे थे उन्हीं का उल्लंघन किया। और इसी प्रकार जब भाजपा भाजपा ने मतलब कि किसी कारणवश पीडीपी से हाथ मिलाकर सरकार बनाई, तो जब सरकार से हट गए तो तब हमारे होम मिनिस्टर जी कहते हैं कि मैडम महबूबा ने उनके मंत्रियों को काम नहीं करने दिया। क्या ये बात कोई समझदार व्यक्ति मानेगा?
आप, आप कह रहे हैं कि वर्तमान जब चुनाव होगा तो वर्तमान समय में यानी कि आम जनता जो है वो नहीं चुनेगी भाजपा सरकार को, लेकिन भाजपा सरकार दावे कर रही है, जब भी प्रेस वार्ता होती है तो तब ये दावे किया जाता है कि जो प्रधानमंत्री होंगे, तीसरे प्रधानमंत्री वो नरेंद्र मोदी जी होगी और सत्ता में अगर कोई आएगा तो वो भाजपा सरकार होगी।
हम सेंटर के विषय में तो अभी कुछ नहीं कह सकते, मगर जम्मू के विषय में ये तय है कि दूर दूर तक भाजपा के आने का कोई चांस नहीं है। जो बाईस चौबीस सीटें जीती थी उसकी भी आधी हो चुकी हैं ऑलरेडी, और उसके अन्य
जमी, जमीनी स्थल की बात करें तो क्या लगता है आपको?
बल्कि ज़मीनी ज़मीनी बात यह है कि भाजपा में जितने भी नए चारे इन्होंने लिए वो पहली सरकारों में रहने के बाद अगर जम्मू का कुछ भला नहीं कर सके तो भाजपा कैसे उम्मीद करती है कि वो इतने कॉम्पिटेंट हैं। एक कारण ये है कि जो भाजपा के पुराने साथी हैं वो इनसे प्रसन्न नहीं है। दूसरा, इनके काउंसलरों ने इतनी क्षति पहुंचाई है शहर में और जिसका कोई अंदाज़ा लगाना बहुत मुश्किल है। ती, तीसरा ये है कि जो हमें समझ आ रही है कि अगर आने वाले समय में पीडीपी एनसी कांग्रेस मिल गई तो वो साठ से अधिक सीटें निकालने की क्षमता रखते हैं।
जी। जी।
तो मतलब सत्य यह है, बाकी जनता फैसला करेगी।
ठीक है, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। वहीं पर जिस तरीके से काफी लंबा समय हो चुका है लेकिन जम्मू कश्मीर में चुनाव नहीं हुए, जिसको लेकर आम जनता जो है वो आक्रोश और गुस्से में भी नजर आती है कि आखिरकार कब उन्हें हक मिलेगा वोट डालने का। और वहीं पर अगर विपक्ष दल की बात करें तो लगातार धरना प्रदर्शन भी देखने को मिलता है, जहां पर इलेक्शन कमीशन के बाहर भी धरना प्रदर्शन किया जाता है और एक ही सवाल किया जाता है कि आखिरकार चुनाव क्यों नहीं करवाए जा रहे, जम्मू कश्मीर में आखिरकार कब चुनाव हो, चुनाव होंगे, और हर किसी का यही सवाल है। और वहीं पर अगर जिस तरीके से जम्वाल जी ने साफ तौर पर यह कहा है कि अगर वर्तमान समय में चुनाव होते हैं तो कहीं ना कहीं भाजपा सरकार को इसको लेकर इफेक्ट जो है वो देखने को मिलेगा। तो आप इसको किस नजरिए से लेते हैं, क्या लगता है आपको कि आने वाले समय में अगर चुनाव होते हैं जम्मू कश्मीर में तो क्या भाजपा सरकार को इससे कोई नुकसान होगा या नहीं होगा? अपनी राय कमेंट सेक्शन पर जरूर रखिएगा। कैमरा पर्सन दीपक के साथ शिल्पा शर्मा, जम्मू।